पूरी प्रेगनेंसी यदि आप भी इन पांच चीज़ों का ध्यान रखती हैं तो आपकी प्रेगनेंसी बहुत हेल्दी रहेगी, बहुत सुरक्षित रहेगी और आपकी नॉर्मल डिलीवरी होने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। कौन कौन सी वे चीज़ें हैं, वीडियो को पूरा देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो कर लीजिए। नमस्कार, मैं जानकी, स्वागत है आपका Janki BabyCare चैनल में। इस चैनल में आपको बहुत सारी नॉर्मल डिलीवरी से related, pregnancy related, baby care से रिलेटेड बहुत सारे ढेरों आपको वीडियो मिल जाएंगे। तो चैनल को अपना प्यार और सपोर्ट जरूर बनाइए। अपनी फैमिली के मेंबर बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। आज का वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। पूरे प्रेगनेंसी आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है ताकि आपकी प्रेगनेंसी हेल्दी रहे, सुरक्षित रहे, सेफ रहे। तो चलो हम वीडियो में बात करते हैं। तो सबसे पहला चीज़, आपको स्पाइसी फूड बिल्कुल भी नहीं खाना है। स्पाइसी फूड यानी चटपटा चीज़ें। चटपटे चीज़ें खाने से होता क्या है कि आपकी अंदर पेट के अंदर इतनी ज़्यादा गैस बन जाती है। स्टार्टिंग में तो आपको कुछ भी पता नहीं चलेगा, फर्स्ट महीने से लेके थ्री मंथ तक बिल्कुल पता नहीं चलेगा, लेकिन जैसे जैसे आपकी प्रेगनेंसी फोर्थ फिफ्थ सिक्स कम होती जाएगी आपको गैस बनना शुरू हो जाएगी और इतना ज़्यादा गैस बनेगी कि आप कुछ खाना नहीं खा पाएगी और पूरा दिन आपको तकलीफ बनी रहेगी, आपको सांस लेना मुश्किल पड़ जाएगा। तो ध्यान रखिए कि आपको स्पाइसी फूड बिल्कुल भी नहीं खाना है। आप बाहर की चीज़ें से थोड़ा दूर रहिए। आप पूरी प्रेगनेंसी नेचुरल फूड आते हैं यानी मौसम वाले फूड आते हैं उनको खाइए।
जो।
केला खाइए, पपीता खाइए और जितने ढेरों फूड आते हैं खाइए। लेकिन बहुत सारे लोग बोलते हैं कि पपीता प्रेगनेंसी के टाइम नहीं खाना चाहिए, तो मैं क्लियर कर दूं कि आप पपीता खा सकती हैं। पपीता में बहुत ही अच्छी क्वांटिटी में न्यूट्रिशन रहता है, पपीता हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। लेकिन प्रेगनेंसी के टाइम आपको कच्चा पपीता नहीं खाना है और पपीता के बीज नहीं खाना है। कच्चा पपीता और पपीते के बीज में एक तरह के एंजाइम होते हैं जो कि मिसकैरेज का खतरा बना रहता है। तो कोशिश करिए कि फर्स्ट स्टार्टिंग के तीन महीने तक आपको पपीता अवॉइड करना है। पका पपीता है तो आप खा सकती हैं, पेट भर के आपको नहीं खाना है, थोड़ा मोड़ा खा सकती हैं, लेकिन तीन महीने के बाद आप बेझिझक पका पपीता आप खाइए, कोई दिक्कत नहीं। नंबर दो, पूरी प्रेगनेंसी आपको उल्टा नहीं सोना चाहिए। लेफ्ट सो सकती हैं, राइट सो सकती हैं, सीधा सो सकती हैं, लेकिन आपको उल्टा नहीं सोना है। यानी उल्टा सोने से आपको क्या है, आपका पेट में बच्चा पूरी तरीके से दब जाता है। लेकिन अब यदि आप सीधा सोएंगे, लेफ्ट राइट सोएंगे तो आपका बच्चा सेफ रहेगा। लेकिन मैं आपको कहना चाहूँगी कि आप कोशिश करिए कि पूरी प्रेगनेंसी आप लेफ्ट साइड होके सोइए, उससे बच्चे को सही तरीके से ब्लड सर्कुलेशन अच्छा रहता है और बच्चे की ग्रोथ अच्छी होती है। लेकिन पूरी प्रेगनेंसी कोई भी प्रेग्नेंट लेडीज एक साइड करवट लेके नहीं सो सकती। यदि आप नॉर्मल दिनों में भी एक साइड करवट लेके नहीं सो सकते तो आप करवट बदल सकती हैं, राइट लेके सो सकती हैं, सीधा सो सकती हैं, लेकिन आपको उल्टा बिल्कुल भी नहीं सोना चाहिए। यदि आपके मन में और भी इससे रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो कमेंट जरूर करिएगा। नंबर तीन, मैं आपको बता दूं, आपको पूरी प्रेगनेंसी आपको हाई हील सैंडल बिल्कुल भी नहीं पहनना चाहिए। यदि आपको आदत भी है तो आप प्रेगनेंसी चौथे और पाँचवें महीने से बिल्कुल भी बंद कर दें। इससे होगा क्या कि आपके पेल्विस एरिया में दबाव पड़ेगा और आपको आगे आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमों का सामना करना पड़ेगा। कोशिश करिए कि चौथे पाँचवें महीने आप हाई हील सैंडल पहनना बंद कर दें।
और आप नॉर्मल स्लीपर पहने जो आप, जिसमें आप कंफर्टेबल रहते हैं। बहुत सारे लोगों को ये चीज़ पता होती है, वो जैसे जैसे पेट बढ़ता है वैसे भी आप अनकंफर्टेबल फील करने लगती हैं, वैसे भी आप हाई हील सैंडल नहीं पहनेंगी, मुझे उम्मीद है। नंबर चार, मैं आपको बता दूं प्रेगनेंसी के टाइम आपको भारी काम बिल्कुल भी नहीं करना है। काम करने में आपको कोई मनाही नहीं है, आपके घर का काम कोई दूसरा करने नहीं आएगा, आपको करना ही पड़ेगा। लेकिन आपको कुछ चीज़ों का विशेष ध्यान रखना है, जैसे आपको हैवी बाल्टी वगैरह आपको नहीं उठाना है। जैसे मजदूर वर्ग के लोग होते हैं उनको बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है, तो हैवी जैसे मान लीजिए कहीं आप काम भी करते हैं, पंद्रह पंद्रह लीटर के बकेट वगैरह हैं, उनको आपको बिल्कुल भी नहीं उठाना है। कोशिश करिए उसको दो बार में ला लीजिए, लेकिन एक ही बार में आपको नहीं करना है। और जैसे कमटे वगैरह का काम है, बोझे वगैरह का काम है, तो पहले आप बड़ा लेती थी तो आप कोशिश करिए छोटा लीजिए, लेकिन इतना भारी आपको काम बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। नंबर पाँच, मैं आपको बता दूँ कि आपको खुद का डॉक्टर अपने नहीं बनना है, दादी नानी के ट्रीटमेंट ट्राई बिल्कुल भी नहीं करने हैं। प्रेगनेंसी है आपका, आपके बेबी हेल्दी रहने के लिए आपको टाइम टू टाइम अपने डॉक्टर से विजिट करिए। जितने बार आपको डॉक्टर बुलाते हैं जाइए, उसमें कंजूसी ना करें। आपके पास बजट की प्रॉब्लम है तो आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल का चुनाव कर सकती हैं, आपको वहाँ भी सही जानकारी दी जाएगी। लेकिन बहुत सारे लोग होते हैं कि ना तो गवर्नमेंट में जाते हैं ना ही प्राइवेट में जाते हैं, खुद ब खुद बोलते हैं सब कुछ तो अच्छा चल रहा है, क्यों हम डॉक्टर को दें, क्यों हम अल्ट्रासाउंड करवाएं और क्यों हम मेडिसिन खाएं। तो जी नहीं, आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। मैंने खास करके गांव देहात में ऐसे लोगों को बहुत सारे देखे हैं, ये गलती ज़रूर करते हैं, तो आप बिल्कुल भी ना करें। यदि आपके पास, जैसे कि मैंने बोला, पैसा कम है तो ज़रूरी नहीं है कि आप प्राइवेट हॉस्पिटल में जाए, बड़े डॉक्टर को ही दिखाएं, आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जा सकती हैं। जैसे गांव हो गया, वहाँ आप एएनएम वगैरह होती हैं, वहाँ अच्छे खासा सब कुछ आपको आयरन की टेबलेट, सिरप सब कुछ प्रोवाइड किया जाता है, तो उसको लीजिए पूरी प्रेगनेंसी। अब बहुत सारे लोगों का कहना है कि आयरन का टेबलेट खाएंगे तो हमारा बच्चा मोटा हो जाएगा, तो कुछ नहीं, बच्चा मोटा नहीं होता, आपकी हेल्थ के लिए दिया जाता है और इससे बच्चे मोटे होने से कोई रिलेशन नहीं है, तो इससे कुछ नहीं होता। और प्रेगनेंसी में आपको हेल्दी खाना खाना है, बाहर की चीज़ें अवॉइड करिए। क्रेविंग होती है तो उससे थोड़ा बहुत क्रेविंग शांत करने के लिए आप खा सकती हैं, लेकिन उस पर आप डिपेंड बिल्कुल भी नहीं रहना है। और अपनी प्रेगनेंसी को हेल्दी बनाने रखने के लिए टाइम टू टाइम से आपको खाना खाना है। भले आप कहीं जा रही हैं, बाहर वर्क कर रही हैं, तो अपना टिफ़िन, अपना बॉटल साथ में रखिए।
उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो चैनल को लाइक शेयर करके सब्सक्राइब जरूर करिएगा। हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।